जहन्द नमस्कार मेरे सेर्शेर्णियो स्वागता आप सभी का अपने यूटूब चैनल कमांडो केडमी पर दोस्तों आज का वीडियो इसपेशली मेडिकल से रिलेटेड है जो प्राइवेट पार्ट से समधित आपके प्रोब्लम है जिनके बारे में आपको जानकारी नहीं तो इस बात का भी आप जान रखे बहुत सारे बच्चे प्री मेडिकल कराने के लिए अप भी प्री मेडिकल करा सकते हैं अगर आपको किशी भी परकार का कोई भी संदे है अपने उपर और अगर आपके नमबर बहुत अच्छे है तो आपको प्री मेडिकल करा लेना चाहि देखे, आर्मी मेडिकल और SSE GD के मेडिकल में रात और दिन का फरक होता है, मैं आपको बता दूँ, आर्मी का तो मेडिकल होता है, और SSE GD का मेडिकल होता है, उसमें रात और दिन का, मैं आपको तो आर्मी मेडिकल में किसी भी प्रकार की जांच नहीं होती, जबकि SSE GD के मेडिकल मैं आपको बता दूँ आपकी CBC यह नि बलट टेस्ट आपका होता ही होता है दूसरा यूरीन यूरीन टेस्ट भी आपका होगा अक्सरा और CBC यह जांचे होती है ठीक है अक्सरा आगे और पीछे का दोनों का जबकि आर्मी में इस प्रकार की कोई भी चीज़ें चेक नहीं होती है साथ ही जैसे SSC GD में आइज लेजर के साफ से चेक नहीं होती है यानि किसी बच्चे का अगर मालो लेजर से ओप्रेशन और का है तो उसको SSC GD में ज्यादा प्रोब्लम नहीं होती है जबकि आर्मी में पूरी प्रोब्लम हो उसके उज़े से लेकिन अब चलिए हम अपने वीडियो की तरब बढ़ते हैं कि प्राइबेट पार्स में कौन-कौन से प्रोब्लम होती है इस पेसलिए वीडियो लड़कों के लिए है तो अगर कोई लड़के इस वीडियो को देख रहे था आप इसको स्कीप कर दीजिए ये वीडियो और या बवासीत की प्रोब्लम में ये दोनों ही बीमारी को आप ठीक करा सकते हैं ध्यान रखना और इसमें मेडिगल फेरन ओलने से आप पस सकते हैं अगर आप समय पे ध्यान दे लेते हैं जैसे पाइल्स के लक्सन अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं जिनके साले वाली कोई भी चीज खाय लेता तो उसके जलन शुरू हो जाती है पाइल्स की वज़े से ठीक है इसके होने के रिजन तो बहुत सारे हैं लेकिन आप तो इस बात पैजाईए कि ये कैसे आप पैजान सकते हैं आपके पाइल्स हेग नहीं आप जैसे अगर कुछ बित्त ये अंदर से बाहर के तरफ आती है इस कंडिशन में आपको फेल कर देंगे तो इसके लिए क्या कर सकते हैं सर इसके लिए आप ओप्रेशन करा सकते हैं इसका जो एक्स्ट्रा चमड़ी है उसको हटा सकते हैं और अगर आपके अंदर के इस प्रकार से कट लग रखे हैं मस् अगर आपको प्रोब्लम होता आप उप्रेशन करा सकते हैं इसका या कोई देशी डोक्टर से इलाज गराते हो तो करा सकते हो लेकिन अगर आपके होल के भार चमडी दिख गई तो इसका मतलब है कि आप डायलिट अनफिट हो जाओगे अब बात करते हैं आगे वर्शन की दे इसका भी आप इलाज करा ले ना जिसको हैड्रो सील की प्रोब्लम है अगर आपके वो प्रोब्लम दिखी तो आपको डायरेट आउट कर देंगे वर्शन का वर्शन इतना एक छोटा सा हो जाता है बिल्कुल छोटा जो हाइड्रो सील होता है उसमें क्या बड़े-बड़े हो जाता है वर्षन और उसमें क्या होता है कि एक वर्षन कापी छोटा हो जाता है या दोनों ही वर्षन मान के लिए बिल्कुल छोटे हो जाते हैं क्मेंडर नहीं करता जल्दी से क्यों क्योंकि साधी शुदा अगर है उसके बच्चे हैं तो फिर प्रोब्लम नहीं लेकिन इसके ओपरेशन के उज़े से ऐसी प्रोब्लम भी आ सकती है अगर आपके है तो आप अच्छे हनुबवी डोग्टर के पास में इसका निदान कराए जल्दी ही ओपरेशन ना कराए लेकिन हाँ इस कंडिशन में आप फेल हो सकते हैं अगर आपका वर्षन इस परकार चाहिए तो किस कंडिशन में देखिए एक तो वर्षन की साइज दोनों की बराबर हो तो आपको मेडिगली फेल नहीं होंगे एक 19-20 का फरक होता जो बाइ आपको दिखता है यह आलका बड़ा आपको पर्तित होता बाइंतरप का उससे कोई प्रोब्लम नहीं है 19-20 तक वर्षन हो सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं है इतने होने में आपकी गोलियां इस पर होने चाहिए दोनों को हाथ में पकड़े इस पर से पकड़ी जानी उनमें से चार से पांच बच्चे से मिले हैं जिनके तो होल है पेनिस में आगे तो वह मेडिकल पॉइंटर प्रमानेंट पॉइंटर इसका कोई इलाज भी नहीं है तो अगर आपके भी एस सिस्टती है तो फिर आपको फोर्ष के तैयारी नहीं करने चाहिए एक होना चाहि होल is not proper यह नहीं कई होगे क्या हुए तो जिसे होल सामने होता तो कई हों कर नीचे की तरफ हो जाता या कप ही ऊपर हो जाता तो उसका भी पॉइंट मिलता है या आरी में मिलता है Θी में मिलता है होल की जो सीच्वेस्ट विल्कुल सभी होनी चाहिए एक होती है फिमोसिस पीछे की तरफ आपकी जाहिए ठीक है और फिर आगे का जो च्छेद है वो पूरा पूरा इस्पेश्रूप से खुला होना चाहिए अगर आपके नहीं जाती तो आप यह करा सकते हैं और लगबग साथ से आट जार रुपे का खर्च आपके आ सकता है लेकिन आप यह ओप्रेशन आपको करा लेना है समय रहते हैं क्योंकि इसमें दो से तीन दिन का समय भी लगेगा फिर कोई प्रोब्लम नहीं होगी देनिक जीओन में भी से आपको कोई प्रेशान नहीं होगी ठेक है पेनिस के एक तो होल नोट प्रोपरलिवाला हो गया एक है आपको यह की हो लोना चीज़िए और एक थिमोंसिस यह तीन पॉइंट पंस के तो फिमोंसिस का मैं ने बता दिया इस पेसली इस पर धानकना जिन बत्随क फिमोंसिस की प्रोब्लम है वह इस प्राइट पार्ट से समझें कोई भी सक या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बुक्स में कमेंट करिए और मैं कोशिस करूँगा कि आपको आंसर कर सको अगले वीडियो में जै हिंद जै भारत